हालो फ्रेंड्स, बहुत दिनों से कोई जादू रिविल नहीं किया, आज एक मैजिक पुराना एक मैजिक आपको रिविल करके दिखाऊंगा, पहले मैजिक देखिए, चलिए शूरू करते हैं, यह देखिए मेरे पास एक पेन है, इससे आप कुछ लिख भी सकते हैं, कि ओडियन्स के देके भी कुछ लिखा सकते हैं, साइन करवा सकते हैं, कुछ भी करवा सकते हैं, यह एक पेन है, उसके बाद जो मैजिक करना है, आप जादूगर है तो बहुत ही अच्छा, नहीं है तो कोई बात नहीं, यह मैजिक पास दीजिए, उसके बाद दिखाईए, कि पेंट गायब हो गया, देखिए, एक चेन हो गया, पेंट टू चेन, मतलब गले का हार बन गया, एक पेंट से एक गले का हार, चेन बन गया, बस इसको पाकिट में रख सकते हैं, लेकिन मैंने बोला, आज एक मैजिक को रिविल कर दूँगा, चलिए, कैसा लागई यह मैजिक आज यह मैजिक आपको रिविल कर देता हूँ, इसके लिए छोटा से एक इंस्टूमेंट चाहिए, यह देखिए, यह मैजिक शॉप में मिल जाएगा, जो जादूगर लोग है जानते हैं, और जो मैजिक लवर है, वो भी कोई मैजिक शॉप से खरीच सकते हैं, ज्यादा करत कर दाम नहीं आए, यह देखिए, एक प्लास्टिक क्सीट है, ऐसा रोल किया हुआ है, एक साइट प्रिंट किया हुआ है, एक साइट ब्लैंक है, और समोने चोटा सा एक पेंड जैसा है, इसको ऐसे रोल करने से पेंड जैसा बन जाता है, और पीछे एक धक्कन है और इस चेन को इसका अंदर दे दीजिए, धक्कन बोल सकते हैं, पेन का जो कैप होता है, यह सही है, इसको यहीं तर टाइट कर दीजिए, बस यह पूरा के पूरा टाइट हो गिया, आप देखिए, पेन जैसे दीखता है, यह देखिए, एकदव औरिजि यह थोरा सा एसे खोल के हाथ में ले लेना चाहिए, और इस प्लास्टिक को ऐसे पकोरना चाहिए, आसे इसको देखाना चाहिए, दिखाने का बाहर, यह देखिए, धीरे से, कोई जल्दवाजी नहीं, ऐसे इसको पकरिए, छोरने से, और हाथ में चल जाता है, चेन बाहर आजाता है फिर से मैं एक बार करके दिखाता हूँ यह देखिए इसको सीधा करने से पेंज जैसा लगता है इस चेन को इसका अंदर घुशा दीजिए इसके बाद इसका कैप उपर लगा दीजिए कैप लगाने का बाद आप इसको आप इसको पाकिट में रख सकते हैं अब इसको पाकिट में रख सकते हैं जब चाहे इसे निकल सकते हैं कुछ लिखने के लिए बस ऐसे दिखाई उसके बाद यह वीडियो देखने के लिए अब सभी को धन्यबाद कहूंगा थैंक यू मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और खुश रहिए जय हिंद जय भारत